Hi guys, this is Vineet here. Welcome to my channel. So first of all, congratulations to all of you जिनका सिलेक्शन हुआ और जिनका नहीं हुआ ये साल आप अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। You are very close. ये साल आप डेफिनेटली कर लेंगे। और जो नए, अ, जो भी बिगनर्स हैं, आप मेरा स्ट्रैटेजी वीडियोस देख लीजिएगा on how to begin the preparation journey. So आप में से काफ़ी सब मुझे पूछ रहे थे SBI PO अब सिलेक्ट हो गए हैं तो नेक्स्ट स्टेप्स क्या होता है आफ्टर सिलेक्शन। तो इस वीडियो में मैं आपको बता दूंगा, जिनको नहीं भी पता है वो इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आ जाएगा। सो नथिंग टू वरी। तो बहुत लोगों का कुछ कुछ क्वेश्चन है रिगार्डिंग Medical कि रिजेक्शन कब होता है, on what basis is a candidate rejected, तो मैं सब बताऊंगा आपको। तो देखिए, अब आपको एक नया मेल आएगा। पहले तो आपको सर्कल अलॉट होगा, ठीक है। आपको जो भी सर्कल अलॉट होगा, where will you be called for DV and Medical. तो एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं, इन केस मैं जैसे मुझे समझो दिल्ली सर्कल हुआ, मुझे अगर दिल्ली सर्कल मिला है तो मेरे पास दो ऑप्शंस दें, वो दो ऑप्शंस देते हैं आपको। या तो आप दिल्ली में जाके अपना Final DV और Medical कीजिए, या सेकंड ऑप्शन आपके क्लोजेस्ट LHO, LHO मतलब लोकल हेड ऑफिस जो क्लोजेस्ट रहेगा, आप उधर जाके कीजिए। ये दो ऑप्शन आपको मिलता है। तो अभी मुंबई में भी जैसे बहुत लोग थे जिन जो बाहर से आए हैं, तो वो अपने क्लोजेस्ट LHO पे गए और अपना Final DV और Medical करवाया था, ठीक है। सो आपको ज़रूरी नहीं होगा कि आप उधर ही जाए जहां आपको अलॉट हुआ है, आप अपने क्लोजेस्ट LHO भी जा सकते हैं। तो ये एक हुआ कि आपको कहाँ, where will you be called for DV and Medical. I hope ये वाला क्वेरी आपका क्लियर हो गया होगा। Final DV में अब क्या होगा, अब हो सकता है किसी ने, अ, जब इंटरव्यू के टाइम जो DV हुआ था उसमें आपने कुछ नहीं दिया हो, या आपने कुछ, अ, बोला हो कि मैं Final DV के टाइम दिखा दूंगा, आपने साइन किया हो, अ, डिक्लेरेशन आपने साइन किया हो कि आप, अ, दे देंगे तभी Final DV के टाइम, तो वो चीज़ आपसे मांगा जाएगा। और इन केस आपके पास कुछ भी नहीं है तो भी कुछ एज सच इशू नहीं होगा, आपको बाद में दिखाने बोल देंगे, बट आप जितना हो सके वो दिखा दीजिएगा। बाकी आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट या आइडेंटिटी सर्टिफिकेट का नीड नहीं है। ये दोनों चीज़ अगर आपने इंटरव्यू DV के टाइम दिखा दिया है तो ये दोनों चीज़ उनके पास ऑलरेडी होगा, ठीक है। तो ये क्या होता है, बहुत कन्फ्यूजन होता है इसके वजह से क्रिएट।
कि वापस से दिखाना है क्या, वापस से करना है, तो वापस से कुछ नहीं करना है। वो लिखा भी रहेगा तो भी आपको वापस लेके नहीं जाना है, क्योंकि आप देखेंगे जब वो चेकिंग करते हैं तभी उनके पास ये आपने जो भी दिखाया है, जो भी जेरोक्स कॉपीज़ कॉपीज़ दिए हैं वो उसी से आप वापस मैच कर लेंगे आपने जो भी दिया है Final DV के टाइम। तो it will be very lenient, कुछ भी नहीं होता है, it will be quite easy, सब अच्छे से हो जाएगा, don't worry about it. एक आध कुछ छूट भी गया तो कोई इशू नहीं होता है। अब Final DV में मेन क्या है, CIBIL. वो आपका CIBIL स्कोर्स देखते हैं, तो इनकेस आपका कुछ भी बचा कुचा कुछ भी रह गया हो, कहीं आपका स्कोर ख़राब हो बहुत, तो आप पे ऑफ कर दीजिए वो, और जिसके जिससे भी लिया था उनसे एनओसी ले लीजिए, क्योंकि CIBIL में रिफ्लेक्ट होने में थोड़ा टाइम लगता है, राइट ऑफ दिखेगा। अगर आपने आपका कुछ लोन था या क्रेडिट कार्ड ड्यूज़ थे, क्रेडिट कार्ड के ड्यूज़ भी नहीं होने चाहिए, ठीक है। ड्यूज़ इन द सेंस वो अब एसेट ख़राब हो चुका है, एनपीए हो चुका है, वैसा टाइप का नहीं होना चाहिए। अभी आपने इस मंथ कुछ लिया है और नेक्स्ट मंथ उसका ड्यू है तो वो चलेगा, बट अदरवाइज एनपीए वाला चीज़ नहीं होना चाहिए कि आपने बहुत महीने छोड़ दिए थे, साठ सत्तर पचहत्तर हज़ार हो गया, आपका CIBIL स्कोर एकदम ही ख़राब हो गया। तो एक चीज़ ये हुआ। दूसरा चीज़ हुआ कि हो सकता है आपका CIBIL स्कोर ख़राब हो, बट आपने समझो छः सौ हो या कुछ हो या पाँच सौ के ऊपर हो, बट आपने पे ऑफ सब कर दिया, अब आप पे कुछ भी उधारी नहीं है, तो भी कोई इशू नहीं है, आपको कुछ बोलेंगे नहीं वो। आप दिखा दीजिएगा, एनओसी दिखा दीजिएगा जिसका अभी आपने लिया था। इनकेस एग्जांपल दे रहा हूँ, आपने एसबीआई का क्रेडिट कार्ड लिया था, आपने नहीं किया, या किसी और का लिया था आपने पे नहीं किया था, तो एनओसी आपको मिल जाता है पे ऑफ के बाद कि now all dues are clear, वैसे करके, तो वो आप दिखा सकते हैं इनकेस आपका आपको लगेगा कि CIBIL बहुत ख़राब है, वो क्या बोलेंगे, तो ठीक है। तो ये मेन है एक, ये ध्यान रखिएगा, वो CIBIL चेक करते हैं। बाकी अब Medical में देखिए आपको एक मेल आएगा, टेस्ट्स कौन से करने हैं उसके। सो, एक लंबा लिस्ट होता है टेस्ट का, ये टेस्ट आपको जाके करवाना पड़ेगा किसी एमडी पैथोलॉजिस्ट से जो एमडी हो। तो देखिए मोस्टली जो जहाँ से भी आप टेस्ट करवाएंगे ना वो एमडी का ही साइन रहता है और एमडी का मिल जाता है, तो you don't need to worry about that. तो ये टेस्ट आपको करवाने होंगे सब अच्छे से। और इसमें क्या होता है, अभी देखिए मेजर मेजर क्या हो सकता है, मेजर एलिमेंट्स अगर कुछ पता चला Medical के टाइम, लाइक स्टोन, किसी किसी को स्टोन्स पता चलता है, या कुछ और इशू हुआ तो वो छोटा मोटा कुछ ऊपर नीचे ब्लड में हुआ, अगर आपको सर्दी खांसी हुई थी तो ब्लड ऊपर नीचे आपका आ जाता है, या आप कोई मेडिकेशन लेते हैं तो आप वो दिखा दीजिएगा, कोई इशू नहीं होता है उधर कि इसके वजह से ये चीज़ ऊपर है। बाकी ऊपर नीचे कुछ भी होता है तो उसकी वजह से कुछ भी नहीं होता है, आप डायरेक्टली आपको ले लेंगे। कुछ भी होगा, नंबर ज़्यादा कम आइज़ का या कुछ भी, तो कुछ नहीं होता। बट प्रॉब्लम क्या है, स्टोन्स है गॉल ब्लैडर या किडनी में, तो वो आपको बोलेंगे सर्जरी करके रिमूव करने के लिए।
ठीक है, तो ये आप करवा लीजिएगा फटाफट, कुछ इसमें टाइम नहीं लगता है क्योंकि उनको क्लियर चाहिए रिकॉर्ड सब। तो उसके बाद क्योंकि एस बी आई में क्या होता है पूरा, इनफैक्ट कहीं भी, बट एस बी आई में Medical आपका पूरा फुल Medical Covered है, ठीक है। तो that is why this these steps are taken. तो आप अपना Medical क्लियर रखिएगा और कुछ आपको डाउट होगा कमेंट में पूछ लीजिएगा। तो ये तीन पॉइंट हो गया, final DV, Medical and where will you be called for DV and Medical, जो मैंने बताया ये वाला पॉइंट। Bond क्या होता है, तो Bond देखिए, Bond is for three years. अगर आप तीन साल से पहले छोड़ते हैं तो आपको ये Bond अमाउंट पे करना पड़ेगा टू लाख का प्लस जीएसटी, ठीक है। अब ये आपको अमाउंट देना नहीं होता है, ये साइन होता है आपका Bond पे, ठीक है। ये एक पेपर पे, लीगल पेपर पे साइन लिया जाता है आपका, ठीक है। You are signing that if you leave the organisation before three years you will be paying this amount. बाकी वो उनके ऊपर है क्या अमाउंट ऊपर कम ज़्यादा भी करते हैं वो, ठीक है। तो ये Bond का हुआ। Bond में आपको फ्रंट एट फ्रंट पे नहीं करना है, अप फ्रंट पे नहीं करना है, ठीक है। ये मत सोचिएगा कि आपको पहले ही दो लाख पे करना है, तो ये नहीं है, ठीक है। फिर ये सब हो जाने के बाद, ये पूरा जब हो जाता है आपका, ये Final DV Medical सब एक ही दिन में हो जाएगा, अलग से दो दिन नहीं बुलाएँगे, एक ही दिन में हो जाता है। फिर आपका एंड में आपको ये होने के बाद विद इन अ वीक Training का मेल आ जाता है, कॉल आता है जहाँ आपका Training होने वाला है। तो जैसे मुंबई का इंदौर में होता है, तो कॉल आ गया था कि आप आने वाले हैं ऑल, ये सब बता देते हैं वो। बाकी आप टिकट्स, ट्रेन टिकट्स, ये सब अभी तो आपने देखा होगा ट्वेल्थ बी पी एस में कि फ़्लाइट टिकट्स और ट्रेन टिकट्स रीइम्बर्स होंगे। ट्रेन का I think first AC कर दिया है तो वो भी रीइम्बर्स हो जाएगा। ऐसे हमारे टाइम सेकेंड एसी किया था हमने तो वो भी रीइम्बर्स हो जाता है पूरा। सो वो तो आप देख लेंगे, वो आपको समझ में आ जाएगा। तो उसके बाद Training होगा which will be of twenty one days का होता है, बट कुछ सैटरडे संडे बीच में आता है तो टोटल अराउंड ट्वेंटी फाइव डेज़ हो जाता है, ठीक है। And it it is a great time actually, तो वो एंजॉय कीजिएगा। तो बेसिकली यही नेक्स्ट स्टेप्स है, तो you don't need to worry about anything about final DV के। बहुत लोग आप क्वेश्चन, बहुत आप में से क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि ये नहीं है तो कुछ होगा, कुछ नहीं होगा, अब आप, आपका सिलेक्शन हो गया है। Medical बस बहुत मेजर एलिमेंट्स जैसे मैंने बताया, कुछ मेजर नहीं होना चाहिए। अगर बहुत वर्स्ट केस सिनेरियो बता रहा हूँ मैं, कुछ हुआ तो आपको सिक्स मंथ्स का टाइम दिया जाता है, ठीक है, टू रिकवर एंड जो भी ख़राब है उसको ठीक करने का। So that's it for this video. आप, आपको अगर और कुछ डाउट होगा तो let me know in the comments, I will answer them. And अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो do not forget to subscribe. Thank you and all the best.